5 class science की book open करें आज जो हमारा chapter था chapter number 4 matter and changes in its states chapter number 4 जो है मारा topic matter उसके हमने question number 5 कर लिये थे आज हम इसका करेंगे question number 6 क्या है वाइडर्स एंड आइस क्यूब मेल्ट एट रूम टंपरियर्चर वाइडर्स क्यूं जो है बर्फ के जो टुकरे हैं वह कमरे के दर्जाहरात पर पिंगलते हैं इसका आंसर जो है वह पेज नंबर 48 पेज नंबर 48 पे यहां से इसका आंसर है जब बर्फ के जो क्यूब होते हैं वो मेल्ट होते हैं तो वह अपनी हालत को बदल लेते हैं solid ice becomes liquid water यानिके solid ice यानिके solid यानिके एक शकल में जो उसकी solid शेप होती है वो becomes the liquid water पानी में तद्दीर हो जाते हैं यही वज़ा है कि जो बर्फ के जो टुकरे होते हैं वो इर्द गिर्द के temperature की वज़ा से ही heat energy उनमें आ जाते हैं और जिसकी वज़ा से जो solid ice cubes होते हैं वो liquid water में बदल जाते हैं इसका answer question number six का यहां से लेके यहां तक आपने question number six का answer कर ला है